दिल्ली की सैर भ्रमर का जीवन में विशेश महत्व होता है भ्रमर से पुद्धी का विकास होता है आउ पाट को पढ़कर दिल्ली के भ्रमर का आनंद ले जनकपुरी दिल्ली 7 सितंबर 2000 प्रियसकी स्नेहा मधर स्मृती मैं यह पत्र तुम्हें दिल्ली की सैर के बारे में बताते हुए लिख रही हूँ पिछले रविवार को मेरे मामा जी हमें दिल्ली घुमाने ले गए थे हम घर से सुबह आठ बजे निकले सबसे पहले हमने लाल किला देखा यह यमुना नदी के किनारे बना हुआ है लाल किला लाल पत्थरों से बनाया गया है इसे भी उसी मुगल समराथ ने बनवाया था जिसमें ताजमहल बनवाया था यह किला बहुत बड़ा है लाल किले में दो प्रमुक स्थान है दिवाने आम और दिवाने खास इसी के एक भाग में एक अजायब घर भी है जहां मुगलकाल के वस्त्र, अस्त्र, श्त्र, आदिवस्त्र में रखी है लाल किले के सामने ही चान्नी चौक है यह भी भार से भरा बाजार है मैंने चाननी चौक से कुछ खिलोने और कपड़े खरीदे चाननी चौक में हर तरह का सामान मिलता है चाननी चौक के बीच में गुरुद्वारा शीश गंज है यह सिखों का पवित्रस्थान है इसके दर्शन करने के बाद मैंने जामा मस्जिद देखी यह भी लाल पत्थरों से बनाई गई है फिर हम गुडिया घर देखने गए जहां देश विदेश की अनेग गुडिया रखी हुई है मुझे यह बहुत अच्छा लगा इसके बाद हम कनाट प्लेस की ओर चले यह नई दिल्ली का प्रसिद बाजार है यहां बड़ी-बड़ी दुकाने तथा शोरूम है कनाट प्लेस में ही पाले का बाजार भी है जो जमीन के नीचे बना हुआ है सुबर से घूमते-घूमते हम लोग धग गए थे इसलिए हमने यही पर भोजन किया और घर लोटा है दिल्ली में देखने के लिए बहुत कुछ है जिनमें कुतब मिनार, राजगार, चिडिया घर, इंडिया गेट, संसद भवन, पिर्ला मंदिर, लोटस टेमपल तथा अन्यस्थान है हम अगले रविवार को चिडिया घर और कुतब मिनार देखने जाएंगे इन स्थानों को देखने के बाद तुम्हें पत्र लिखोंगी यदि तुम्हें मेरे साथ होती, तो और भी मज़ा आता चाचा जी और चाची जी को मेरा प्रणाब तुम्हारी सहेली आयोशी